Hello friends, very good morning. एक बार फिर से आपका Meezag Academy इसके जो current affairs का जो सेशन है इसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम आज का जो वापस हमारा जो daily current affairs का जो क्वेश्चन क्विज है उसको लेके एक बार फिर से आपके सामने हाजिर है। तो हम जो current affairs है उनको क्वेश्चंस के सहायता से एक मतलब क्विज की तरह उसको पढ़ने का प्रयास करेंगे। तब तक हमारे जो क्वेश्चंस क्या है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है कि भारत के किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने शुद्ध नामक एक यूवी सैनिटाइजिंग उपकरण का निर्माण किया है? भारत के किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने, क्या नाम है उपकरण का? शुद्ध नामक, शुद्ध नामक सैनिटाइजिंग उपकरण। कैसा सैनिटाइजिंग उपकरण है? तो यूवी अल्ट्रावायलेट, यूवी को क्या कहते हैं? अल्ट्रावायलेट, पराबैंगनी किरणें, अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजिंग उपकरण का निर्माण किया है। ठीक है, भारत के किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने शुद्ध नामक यूवी सैनिटाइजिंग उपकरण का निर्माण किया है? आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी दिल्ली, आईआईटी जोधपुर या आईआईटी कानपुर। ठीक है, क्या है? शुद्ध नामक यूवी सैनिटाइजिंग उपकरण है। शुद्ध नामक यूवी सैनिटाइजिंग उपकरण का निर्माण किया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है कि जो अभी काफ़ी फेमस में थे विकास दुबे कानपुर वाले, तो वहीं कानपुर वालों ने इसका निर्माण किया है। आईआईटी कानपुर है, आईआईटी कानपुर ने ये शुद्ध नामक यूवी सैनिटाइजिंग उपकरण का निर्माण किया है। क्या है ये शुद्ध, मतलब नाम, इसका नाम ये शुद्ध, और ये सैनिटाइजिंग उपकरण है। कैसा है? तो ये है शुद्ध नामक सैनिटाइजिंग उपकरण जो मोबाइल से ही ऑपरेटेड है। ठीक है, किससे ऑपरेटेड है? मोबाइल ऑपरेटेड है, मोबाइल ऑपरेटेड। ठीक है, मोबाइल ऑपरेटेड है। और ये क्या करता है कि 15 मिनट के अंदर देखो 15 बाई 15 का जो रूम होता है, 15 बाई 15 के कमरे को ये 15 से 20 मिनट में उसको एकदम उसको एयर है उसको क्लीन कर सकता है, सारे कीटाणुओं को मार सकता है। अभी जो कोरोना वायरस चल रहा है आपको पता ही है, उस कोरोना वायरस की जो दृष्टि से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि एक रूम है उसको पूरा ये सैनिटाइज कर देगा, उसके अंदर रूम के अंदर जो जितने भी मौजूद है जो बैक्टीरियाज है उन सब या जो वायरस है उन सबको ये खत्म कर देगा। तो ये क्या नाम है इसका? शुद्ध नाम दिया है। किसने दिया है? तो आईआईटी कानपुर ने इसका निर्माण किया है। ये क्या है? पूर्णतः मोबाइल ऑपरेटेड है, आप मोबाइल से इसको कंट्रोल कर सकते हैं, मोबाइल से ऑन ऑफ कर सकते हैं, और इसको मोबाइल से इसकी जो है डेंसिटी है वो भी उसको कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या है, किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने शुद्ध नामक यूवी सैनिटाइजिंग उपकरण का निर्माण किया है? तो आईआईटी कानपुर ने इसका निर्माण किया है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संस्थान ने सबसे कमजोर आबादी और बच्चों का समर्थन करने के लिए एक अभियान शुरू करने के लिए जो भारत का एक व्यापार निकाय है फिक्की, फिक्की के साथ अपनी साझेदारी की घोषणा की है? मतलब कौन सी संस्थान है जो फिक्की के साथ मिलकर भारत में सबसे कमजोर आबादी और बच्चों को समर्थन करने के लिए एक अभियान शुरू करने जा रहा है? क्या है? हाल ही में किस संस्थान ने सबसे कमजोर आबादी और बच्चों का समर्थन करने के लिए एक अभियान शुरू करने की घोषणा की है, जो किसके साथ होगा? व्यापार निकाय फिक्की। फिक्की और क्या है जो उसको भी, फिक्की को भी हम देखेंगे, लेकिन इसका पहले आंसर क्या है? ऑप्शन है आपके सामने यूनिसेफ, वर्ल्ड बैंक, एशियाई डेवलपमेंट बैंक या संयुक्त राष्ट्र संघ। क्या है इसका सही आंसर? कौन सी संस्थान है? <clears throat> तो इस प्रश्न का सही उत्तर है, <clears throat> इस प्रश्न का सही उत्तर है यूनिसेफ। जो यूनिसेफ है, यूनिसेफ ने फिक्की के साथ मिलकर, फिक्की, फिक्की क्या है अभी हम बताएंगे, फिक्की के साथ मिलकर एक बच्चों के लिए और सबसे कमजोर वर्ग की जो आबादी है उनका समर्थन करने के लिए, उनका उत्थान करने के लिए, उनकी जो समस्याएं हैं उनको दूर करने के लिए, जैसे शिक्षा, भोजन, उनके वो जो रहन सहन आदि समस्याओं को दूर करने के लिए एक, एक व्यापक जो है घोषणा की है। <clears throat> उसके बारे में हम देखते हैं। तो सबसे पहले किसने घोषणा की है? यूनिसेफ, यूनिसेफ ने की है। किसके साथ मिलकर? फिक्की के साथ मिलकर ये है। तो अगर हम देखें यूनिसेफ क्या है, <clears throat> UNICEF United Nations Childs Children's Emergency Fund. UNICEF का फुल फॉर्म क्या है? तो <clears throat> United Nations Children Emergency Fund, UNICEF, ये है यूनिसेफ का पूरा नाम है। कब बना ये? ये इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? 11 दिसंबर 1946 को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय है न्यूयॉर्क में, न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तोरे हेट्रेम। तोरे हेट्रेम इसके वर्तमान अध्यक्ष है। क्या काम करती है ये? ये संस्था विश्व भर में बच्चों की शिक्षा, स्वास्थ्य और कल्याण के लिए कार्य करती है। तो बच्चों से संबंधित कोई भी काम होता है वो यूनिसेफ द्वारा किए जाते हैं। क्या क्या? उनकी शिक्षा, उनका जो स्वास्थ्य और उनकी जो मानसिक स्वास्थ्य कल्याण है वो उसके लिए प्रयासरत रहती है। कौन? यूनिसेफ प्रयासरत रहती है। यूनिसेफ का पूरा नाम क्या है? United Nation Children's Emergency Fund. इसकी स्थापना कब हुई? तो 11 दिसंबर 1946 को इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। इसके वर्तमान अध्यक्ष है वो तोरे हेट्रेम इसके वर्तमान अध्यक्ष है। ठीक है, तो यूनिसेफ और फिक्की, यूनिसेफ के साथ अगर फिक्की की चर्चा करें तो फिक्की क्या है? <clears throat> Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries.
Federation of Indian chambers and commerce industries, मतलब जो भारत का उद्योग है, <clears throat> उद्योगों के जो संगठन है, भारत के जितने भी उद्योगपति है उन सब के द्वारा मिलकर एक बनाया गया संगठन है। इसकी स्थापना किसने की थी? उन्नीस सौ सत्ताईस में घनश्याम दास बिड़ला जी ने की थी। जो बिड़ला सीमेंट वाले जो घनश्याम दास बिड़ला जी है उन्होंने इसकी स्थापना की थी। Federation of Indian chambers of commerce and industries FICCI, स्थापना 1927 घनश्याम दास बिड़ला जी ने। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, इसका मुख्यालय है। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। फिक्की का मुख्यालय नई दिल्ली में, जबकि यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? हमने देखा न्यूयॉर्क में स्थित है। उसके बाद में जो इसका उद्देश्य क्या है फिक्की का, तो भारतीय उद्योग की कुशलता और जो है कंपटीशन है, प्रतिस्पर्धा, उसमें वृद्धि करना। भारतीय उद्योग की कुशलता और प्रतिस्पर्धा में वृद्धि करना। तो हमारा प्रश्न क्या था कि किस संस्थान ने फिक्की के साथ मिलकर कमजोर वर्ग के बच्चों के उत्थान के लिए प्रयास करने शुरू किए हैं? तो कौन है? UNICEF, United Nations Children's Emergency Fund, ठीक है। उसके बाद में हमने इसके बारे में भी चर्चा की। इसकी स्थापना कब हुई? 11 दिसंबर 1946 की स्थापना हुई। हेडक्वार्टर कहाँ है, वर्तमान अध्यक्ष कौन है और ये क्या कार्य करती है, ठीक है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसे वॉन कर्मन पुरस्कार से नवाजा गया है? वॉन कर्मन प्राइज से किसे नवाजा गया है? ठीक है, वॉन कर्मन प्राइज से किसे नवाजा गया है? के कस्तूरी रंगन, के सिवान, यू आर राव या Tessy Thomas. Tessy Thomas. Von Karman पुरस्कार 2020, ठीक है, वॉन कर्मन पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? के कस्तूरी रंगन, के सिवान, यू आर राव और टेसी थॉमस। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? इस प्रश्न का सही उत्तर है के सिवान। के सिवान जो वर्तमान में ISRO, Indian Space Research Organisation, ISRO के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो वॉन कर्मन पुरस्कार से नवाजे गए हैं। के कस्तूरी रंगन भी इसरो के अध्यक्ष रह चुके हैं, यू आर राव भी इसरो के अध्यक्ष रह चुके हैं। तो जो के सिवान है, जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इसरो के, उनको वॉन कर्मन पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। वॉन कर्मन पुरस्कार क्या है देखें तो वॉन कर्मन पुरस्कार किसके द्वारा दिया गया? सबसे पहले तो International Academy of Astronautics, Astronautics, International Academy of Astronautics द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। ये कब दिया जाएगा? तो 2021 में ये इनको मार्च पेरिस में इसको प्रदान किया जाएगा डॉक्टर सिवान को। और इसका नाम है वो किस पर? एरोस्पेस और एरोस्पेस इंजीनियर और वायु गतिकी विशेषज्ञ थियोडोर वॉन कर्मन। क्या है, किसके नाम पर रखा गया? थियोडोर वॉन कर्मन, जो क्या थे, एक एरोस्पेस इंजीनियर और वायु गतिकी विशेषज्ञ थे, उनके नाम पर रखा गया है। ये पुरस्कार अभी तक तीन भारतीयों को मिला है, के कस्तूरी रंगन, के सिवान और यू आर राव। तो अभी जो ये के सिवान है वो तीसरे भारतीय है जिनको ये मिला। उससे पहले कस्तूरी रंगन जी को और you doctor you are Rao को ये पुरस्कार मिल चुका है। तो ये के कस्तूरी रंगन है, के सिवान है जो वर्तमान अध्यक्ष है, वो तीसरे भारतीय हैं जिनको ये प्राइज मिला है। तो वॉन कर्मन पुरस्कार किसे मिला है 2020 का? वॉन कर्मन पुरस्कार मिला है के सिवान, जो कि वर्तमान में हमारे इसरो के अध्यक्ष हैं। ठीक है, ये पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो इंटरनेशनल एकेडमी ऑफ एस्ट्रोनॉटिक्स द्वारा दिया जाता है। किसके नाम पर रखा गया? तो एरोस्पेस इंजीनियर और वायु गतिकी विशेषज्ञ थे डॉक्टर थियोडोर वॉन कर्मन, उसके नाम पर, उनके नाम पर ये रखा गया है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया गया? अभी हाल ही में विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया, वर्ल्ड यूथ स्किल डे मनाया गया, वो कब मनाया गया था? वर्ल्ड यूथ स्किल डे ये कब मनाया गया था? ऑप्शन क्या? 12 जुलाई, 13 जुलाई, 14 जुलाई और 15 जुलाई। तो विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया गया था? युवा कौशल दिवस, हम्म, तो ये विश्व युवा कौशल दिवस है, ये 15 जुलाई को मनाया गया था। अभी 15 जुलाई को कल ये है वो विश्व युवा दिवस मनाया गया था। ये कब मनाना शुरू हुआ है? तो 2018, 2018 से यूनाइटेड नेशन द्वारा ये प्रस्ताव पारित किया गया था, तो 2018 से इसको मना रहे हैं हम। ठीक है, 2018 से ये 15 जुलाई को मनाया जा रहा है। यूनाइटेड नेशंस द्वारा प्रस्ताव पारित किया गया, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा प्रस्ताव पारित करने के बाद विश्व युवा कौशल दिवस है वो मनाया गया है। कब? 15 जुलाई को मनाया जाता है। इस वर्ष इसकी थीम क्या थी कि skill for a resilient youth, skill for a resilient youth. Resilient youth, resilient का मतलब होता है लचीला। क्या होता है रेजिलिएंट का मतलब? लचीला। ठीक है, स्किल फॉर रेजिलिएंट यूथ, ये इसकी इस बार थीम थी वर्ष 2020 की। ठीक है, शुरुआत कब से हुई? तो 2018 से इसकी शुरुआत हुई है। कब मनाया जाता है? 15 जुलाई को ये मनाया जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किसे time person of the year से सम्मानित किया गया है? किसको time person of the year से सम्मानित किया गया है हाल ही में किसे time person of the year से सम्मानित किया गया है? मलाला यूसुफजई, नरेंद्र मोदी, शी जिनपिंग या ग्रेटा थनबर्ग? या Greta Thunberg. Time person of the year Malala Yousafzai, Narendra Modi, Xi Jinping या ग्रेटा थनबर्ग?
हम्म, तो इसको ये इसका आंसर क्या है? ग्रेटा थनबर्ग है, उसको time person of the year से सम्मानित किया गया है। इस वर्ष का जो time person of the year कौन है? तो ग्रेटा थनबर्ग है। ये कहाँ की है? ये स्वीडन की है। कहाँ की है ये? स्वीडन, जो यूरोपीय देश है स्वीडन है, स्वीडन की ये नागरिक है। और इसको किस क्षेत्र में मिला है? तो ये पर्यावरण संरक्षण में इसने अद्भुत कार्य किए हैं इन्होंने, पर्यावरण संरक्षण में, पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में, ठीक है, पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में ये पुरस्कार इनको मिला है। ठीक है, तो आज हमने पाँच क्वेश्चंस देखे हमारे। लास्ट क्वेश्चन क्या था हमारा? Time person of the year से किसे सम्मानित किया गया है? मलाला यूसुफजई, नरेंद्र मोदी, शी जिनपिंग या ग्रेटा थनबर्ग। तो इसका ऑप्शन सही क्या है? ग्रेटा थनबर्ग को से इसको सम्मानित किया गया है। <clears throat> समीर जी का सही आंसर है, प्रवीण जी का भी सही आंसर है। <clears throat> तो ये, ये ग्रेटा थनबर्ग कहाँ की निवासी है? स्वीडन की है। और किस क्षेत्र में मिला है? तो पर्यावरण के संरक्षण के क्षेत्र में ये पुरस्कार मिला है। ठीक है, तो आगे के जो current affairs है <clears throat> उसके लिए सर आज गए हम मेरा क्वेश्चन, मैं क्वेश्चंस आपके सामने हर रोज लेके आऊँगा, पाँच क्वेश्चंस, ताकि उस क्वेश्चंस के माध्यम से हम वो current affairs को पढ़ने की कोशिश करें। तो आगे की क्लास है वो सर लेंगे सर।
चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप यूट्यूब के अलावा फेसबुक भी हमें लाइव देख रहे हैं, तो फेसबुक के फॉलोअर्स जो है उनको भी अपने जो क्वेश्चन आंसर, जैसे कि अभी आपने महेंद्र भाई से क्वेश्चन है वो जो करंट के ऊपर जो आपने देखे तो उसका सॉल्यूशन है जो आपका अपनी तरफ से भी कमेंट में ज़रूर करना चाहिए। जो भी आपके आपके नॉलेज में है वो ऑप्शन आपको पुटअप फटाफट करना चाहिए। तो ये डेली आपके जो फाइव क्वेश्चंस है वो एक प्रकार से एक तरह से जो इनिशिएशन रहता है current affairs का। तो कुछ पाँच जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है जिसके ऊपर हम एक एनालिटिकल, एक विश्लेषणात्मक अध्ययन कर सकते हैं। तो अभी जो 20 मिनट का ये एक प्रोग्राम और है और इसको आप ज़रूर देखना चाहिए। तो देखते हैं आगे क्या है।
हाँ जी, ये जो एम सी क्यूज़ को लेकर के है, 18,000 M C Qs in next 70 days. देखिए ये एक, अ, जो प्रोग्राम है Meezag Academy की तरफ से है, इसमें जीके के सारे सब्जेक्ट्स है वो इन्वॉल्व है। जी सिर्फ जीएस के सब्जेक्ट है, जीएस के पेपर्स है, उन्हीं पे हमने 18,000 क्वेश्चंस को, अ, डिज़ाइन किया है और क्वेश्चंस को यहीं सोल्व किया जाएगा, एक फैकल्टीज यहाँ सोल्व करेगी और आपको कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के साथ ये सॉल्यूशन मिलेगा। अ, नेक्स्ट 70 डेज़ का ये प्रोग्राम है और जीएस के सारे पेपर्स आप देख सकते हैं। जीएस में देखो साइंस एंड टेक का है, ठीक है, जियोग्राफी है, राजस्थान का हो, इंडिया हो या वर्ल्ड का हो, कंप्यूटर साइंस हो गया, इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, current affairs हो गया, economics, history, art and culture, यानी जीएस के सारे पेपर्स हैं, लेकिन मैथ्स एंड रीजनिंग नहीं है या लैंग्वेज का कोई भी पेपर है वो भी नहीं है। तो बाकी सब नहीं है, बस, बस यही एकमात्र, अ, जो आपका जीएस का है उसी पे हमने 18,000 क्वेश्चंस है वो सेट किए और वो आपको नेक्स्ट 70 डेज में उनका सॉल्यूशन हर रोज़, और ये शेड्यूल आपको, अ, जो भी हमारे जो सब्सक्राइब्ड जो, अ, यूज़र्स है Meezag Academy के यूट्यूब पे और फेसबुक के जो फॉलोअर्स हैं उन्हीं को देखने को मिलेगा। और अपने कलीग्स को आप शामिल कर सकते हैं, उनको आप, अ, जो वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। हाँ जी, तो आज का जो पहला टॉपिक है वो देखिए, रोको टोको के बारे में आपने अभी क्वेश्चंस में शायद देखा होगा, मुझे, अ, आइडिया नहीं है, लेकिन रोको टोको, अ, क्या है, ठीक है ना। तो क्या है कि आजकल, अ, हम लोग जो लॉकडाउन के दौरान हम लोगों की आदत बन गई, हम लोगों ने कुछ सीखा ही नहीं कि लॉकडाउन जो मान लिया काफ़ी लंबे समय तक रहा था और हम लोगों को ये सिखाने के लिए कि कोरोना के साथ हमें किस तरह जीना है, लेकिन हम लोगों ने उसको फॉलो नहीं किया। तो गवर्नमेंट को कुछ न कुछ एक्स्ट्रा हट के, अ, अपनी तरफ से करना पड़ता है ताकि लोगों को इस बारे में, अ, कोरोना से बचाया जा सके। तो उसी, अ, संदर्भ में एक ये जो आपका अभियान है और वो है आपका रोको टोको। रोको टोको जो आपका अभियान है वो एमपी गवर्नमेंट का है। एमपी गवर्नमेंट ने इस स्कीम को लॉन्च किया है और वॉलंटियर्स के माध्यम से, यानी स्वयंसेवकों के माध्यम से भी से ही लोगों को अवेयर करना, उनको मास्क प्रोवाइड करना, ठीक है ना। Mask on, on the site mask provide करेंगे और ये वो जगह होगी जो आपके सार्वजनिक पब्लिक प्लेसेस पे, जहाँ आपके जैसे हॉस्पिटल्स हो गए या आपके कोई, अ, मॉल्स हो गए या कहीं भी जो पब्लिक प्लेसेस हैं, पब्लिक प्लेसेस पे जो लोग मास्क पहन के नहीं आते उनको ऑन स्पॉट मास्क पहनाया जाएगा और 20 रुपये का चार्ज वसूला जाएगा, ठीक है। 20 रुपए का ही मास्क है, ज़्यादा महंगा नहीं है, और 20 रुपए का जो मास्क है उनको प्रोवाइड किया जाएगा और उनको ये हिदायत दी जाएगी कि आप जब भी घर से बाहर निकले मास्क पहन के ज़रूर निकले और सैनिटाइजेशन है वो ज़रूर इस्तेमाल करें। तो ये एमपी गवर्नमेंट का पॉइंट है। अब इसके अलावा जो वीज़ा सिक्योर, जो ई कॉमर्स के लिए वीज़ा सिक्योर, ये जो कौन सी बैंक से रिलेटेड है, ई जो वीज़ा सिक्योर है, वीज़ा आपको पता है कि बहुत, अ, वीज़ा ना, अ, बहुत बड़ा एक नाम है, आपने सुना होगा वीज़ा। तो वीज़ा ने क्या किया कि बैंक के कार्ड धारकों को वीज़ा सिक्योर प्रदान करने के लिए फेडरल बैंक के साथ एक गठबंधन किया, एक भागीदारी की है। किसके साथ की है? Federal bank.
फेडरल बैंक, यानी ये पूछा जा सकता है कि किस बैंक के साथ वीज़ा ने वीज़ा सिक्योर के लिए गठबंधन किया, ठीक है ना। तो ये आपका किसके लिए, ई कॉमर्स के लिए वीज़ा सिक्योर, तो फेडरल बैंक के साथ ये गठबंधन हुआ है, फेडरल बैंक, ठीक है। तो वीज़ा सिक्योर आपको पता है क्या, एक प्रमाणीकरण कार्यक्रम है। वीज़ा सिक्योर एक प्रमाणीकरण कार्यक्रम है जो ई एम वी प्रोटोकॉल के नवीनतम जो स्टैंडर्ड्स है उनका उपयोग करता है, और ये उन्नत तकनीक कार्ड है, कार्ड धारकों को ऑनलाइन धोखाधड़ी पर अंकुश लगाने और त्वरित चेकआउट अनुभव करने के लिए सुरक्षा मतलब सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए है, ठीक है ना। वीज़ा आपको पता है कि वीज़ा जो कार्ड है हमारे पास, तो ऑनलाइन हम जो भी ट्रांजैक्शन करते हैं वो एक सिक्योर ट्रांजैक्शन हो, तो उसी के लिए ये जो आपका ये जो भागीदारी की है वो आपका फेडरल बैंक के साथ की है। अगला टॉपिक देखिए, नेक्स्ट है शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन। जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है, मतलब कार्बन कहाँ से उत्सर्जन, आपको पता है कि व्हीकल्स से कार्बन उत्सर्जन होता है। व्हीकल्स जितने भी जो साधन है, जो कार्बन उत्सर्जन मतलब ये कार्बन क्या है, ये पोल्यूशन का एक एलिमेंट है, एक केमिकल एक आपका तत्व है, और ये इसी की वजह से ही आपका इसका इसको सी से निरूपित किया जाता है। किससे निरूपित किया जाता है? सी, कार्बन फॉर सी। तो केमिकल केमिस्ट्री के अंदर हमने देखा कि सी फॉर कार्बन है, और कार्बन की वजह से ही आपका पोल्यूशन होता है। तो इसको ये कहा गया शुद्ध शून्य, मतलब एग्जैक्टली जीरो पे इसका उत्सर्जन लाने के लिए प्रोग्राम है। तो भारतीय रेलवे ने 2030 तक शुद्ध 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 शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने का लक्ष्य यानी एक टारगेट रखा है, और वो रखा है इंडियन रेलवे ने, ठीक है। हरित रेलवे बनने के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कुछ पहल शुरू की है। उनमें देखो जो विद्युत लाइनों का, सॉरी, जो, जो आपकी जो ट्रैक्स है रेलवे के, वो सारे इलेक्ट्रिफिक जो फाई किए जाएंगे, वो विद्युतीकरण किया जाएगा। ट्रेनों की जो ऊर्जा दक्षता है, एनर्जी जो एफिशिएंसी है, उसमें सुधार लाना, एनर्जी को ज़्यादा वेस्ट होने से बचाना। स्टेशनों के लिए लीजिए हरित प्रमाणन, कोचों में फिर जैव शौचालय, जो शौचालय है वो आपके जो बायो, बायो आपके टॉयलेट्स है वो, वो बनेंगे। और इसके अलावा की फिटिंग है, ऊर्जा का जो नवीनीकरण सोर्स, जो आपके जो न्यू, न्यू एनर्जी के जो सोर्सेज जितने, चाहे वो सोलर एनर्जी हो या आपकी जो बायो एनर्जी हो, तो वो सारे अपना इसी क्रम में भेल के साथ सहयोग से इन्होंने एक प्लांट भी जो बीना में 1.7 मेगावाट का प्लांट भी लगाया रेलवे ने, भेल जो भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड है, भेल का पूरा नाम, तो उसके साथ में एक, 1.7 मेगावाट का इन्होंने प्लांट भी लगाया है। नेक्स्ट टॉपिक है नीति आयोग को लेकर के। नीति आयोग, नीति आयोग वर्तमान में चर्चा में क्यों है? नीति आयोग ने ऐसा क्या किया है कि ये सुर्खियों, देखो 2030 तक ये बताया गया कि सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए भारत को जीडीपी का किसका? जीडीपी का 6.2% अतिरिक्त खर्च की आवश्यकता रहेगी। 6.2% यानी 2030 तक का टारगेट कहाँ का है? 2030 का सतत विकास लक्ष्य है, उनको हासिल करने के लिए भारत को अपनी जीडीपी का 6.2% है वो अतिरिक्त एक्स्ट्रा खर्च करना पड़ेगा। तो ये नीति आयोग का है, हमारे देश का एक थिंक टैंक है और संयुक्त राष्ट्र के जो आपका एच एल पी एफ, ठीक है ना, एच एल पी एफ क्या है? एक उच्च स्तरीय राजनीतिक मंच है, एक हाई लेवल पॉलिटिकल फोरम है और उसके साथ सतत विकास पे इन्होंने एक राष्ट्रीय समीक्षा में ये बात कही है नीति आयोग ने। तो ये नीति आयोग वर्तमान में सुर्खियों में रहने का ये कारण है। इसके बाद में I L S, ये न्यूज़ में है। I L S का जिसका पूरा नाम है institute of life, institute of life sciences, ठीक है, इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंसेस, ये आपको पता है उड़ीसा में है, ठीक है ना, उड़ीसा भुवनेश्वर में है ये। और भुवनेश्वर का ये जो प्लांट है या ये जो आपका इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंसेस, ठीक, जैव प्रौद्योगिकी विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक, ठीक है ना, जैव प्रौद्योगिकी आप क्या कहोगे, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, डॉप, डॉप कहिए, ठीक है ना। तो इस विभाग का एक स्वायत्त संस्थान, स्वायत्त संस्थान मतलब एक ऑटोनॉमस बॉडी, स्वायत्त संस्थान इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंसेस यानी कि I L S ने रोगी के नमूनों से कोरोना वायरस के स्टेबल कल्चर को सफलतापूर्वक स्थापित किया। यानी यही वही वैक्सीनेशन के क्रम में इन्होंने एक उपलब्धि हासिल की है और रोगी के नमूनों को लेकर के कोरोना वायरस के जो स्टेबल कल्चर्स है उसको सफलतापूर्वक स्थापित किया है। विभिन्न स्थानों से विभिन्न वायरस भारों के नमूनों से वेरो कल्चर, कौन से कल्चर है ये? वेरो कल्चर, वेरो कल्चर, ये देखिए वेरो जो कोशिका वेरो सेल्स है उसका उपयोग करके 17 इन विट्रो कल्चर की स्थापना की है। कितने? 17 इन विट्रो कल्चर की स्थापना की है, जिसको आप इंग्लिश लैंग्वेज में यहाँ देख सकते हैं। ये आपका I L S है, ठीक है। तो I L S Odisha में सक्सेसफुल इसने एस्टेब्लिश किया vitro cultures of what, corona virus का विट्रो कल्चर को एस्टेब्लिश किया गया, ठीक है। और दिस इज ए मेजर, ये आप कह सकते हैं एक बहुत ही बड़ा डेवलपमेंट है। किसकी तरफ है? ड्रग फॉर्मुलेशन फॉर कोविड नाइन्टीन की दवा के निर्माण की तरफ ये एक बहुत ही बड़ा एक कदम है और ये माना जा सकता है। इंस्टीट्यूट ने क्या है कि 17 वायरस कल्चर्स है वो एस्टेब्लिश किए हैं। क्या किए? 17 वायरस के कल्चर एस्टेब्लिश किए। कहाँ से? स्वैब सैंपल से। जो आपके स्वैब सैंपल्स जो आपके गले से या नाक से जो सैंपल्स लिए सकते हैं उनके जरिए 17 ऐसे वायरस के कल्चर्स है वो आपके एस्टेब्लिश किए गए, ठीक है। तो वेरो सेल कल्चर, जिसको आप वेरो सेल कल्चर है, ये जो टेक्नोलॉजी है ये वर्ल्ड वाइड यूज होती है। किस लिए? To develop inactivated whole cell based vaccine, मतलब जो आपकी सेल जो बेस्ड जो वैक्सीनेशन वैक्सीन बनती है उनको डेवलप करने के लिए वर्ल्ड वाइड ये टेक्नोलॉजी यूज होती है, वेरो सेल कल्चर टेक्नोलॉजी।
अगला देखिए, अगला है एक्ट्रेस कैली प्रेस्टन, जो जॉन ट्रेवोल्टा की वाइफ है और हाल ही में उनका निधन हो गया। वो 57 इयर्स ओल्ड थी, उनको ब्रेस्ट कैंसर था, उनके 3 बच्चे हैं पीछे सर्वाइव करने के लिए। और जॉन ट्रेवोल्टा ये भी एक हॉलीवुड एक्टर है, तो इनकी वाइफ है, हॉलीवुड एक्ट्रेस है आपकी कैली प्रेस्टन। कौन है? कैली प्रेस्टन, जिनका 57 इयर्स ओल्ड थी वो, उनका निधन हो गया। कैली प्रेस्टन हॉलीवुड एक्ट्रेस है और जॉन ट्रेवोल्टा की वाइफ है और 57 की एज में इनका जो निधन हुआ है वो ब्रेस्ट कैंसर की वजह से हुआ। तो प्रेस्टन ने 60 से ज़्यादा फिल्मों में इन्होंने काम किया और मोस्ट जो नोटेबल फिल्म है वो जेरी मैग्योर जो 1996 की थी, 1988 की आपकी ट्विंस है और उसके अलावा मिस चीफ है वो 1985 की। ये कुछ महत्वपूर्ण फिल्में थी इनकी। She had collaborated with Travolta के साथ भी इन्होंने मिलके भी एक फिल्म है जो फिल्म बनाई 2000 की आपकी बैटल फील्ड अर्थ है और उसके अलावा बायोग्राफिकल फिल्म बनाई है वो है गोटी 2018 में इनको लास्ट जो उनकी फिल्म रही है वो गोटी, ठीक है। तो ये, आ, जो प्रेस्टन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया। बांग्लादेश को लेकर के एक जो न्यूज़ है और उसको देखिए आप, बांग्लादेश ने कोविड नाइन्टीन का नेगेटिव सर्टिफिकेट मैंडेटरी कर दिया है उन लोगों के लिए जो देश से बाहर जाते हैं, उनको ये नेगेटिव कोविड नाइन्टीन नेगेटिव होगा तभी वो, तभी वो, तो भी, तो ही वो क्या करेंगे, बाहर का सफ़र करेंगे या एब्रोड जो ट्रैवल करेंगे, तो नेगेटिव सर्टिफिकेट उनको दिया जाएगा। ये एक स्कीम इन्होंने जो लॉन्च किया है और ये जो बताया है वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर, और फॉरेन मिनिस्टर वहाँ के कौन है, ए के अब्दुल मोमेन ने ये जानकारी दी है कि हमारे यहाँ से जो भी जो एब्रोड को जो ट्रैवल करेंगे उनके लिए ये एक ज़रूरी कर दिया कि वो जो कोविड नाइन्टीन नेगेटिव सर्टिफिकेट उनके पास होना चाहिए, इसको मैंडेटरी कर दिया, यानी कि अनिवार्य कर दिया गया है। It was also decided that dedicated corona testing, इसके अलावा इसी मतलब जो आपके एयरपोर्ट पे डेडिकेटेड टेस्टिंग सेंटर्स भी वहाँ स्थापित किए जाएंगे, ऐसे सेंटर्स जो फटाफट इनको सर्टिफिकेशन के लिए जांच टेस्ट कर सके और वो सर्टिफिकेट आपके इश्यू कर सके। तो ये बांग्लादेश का एक टॉपिक था। 15 जुलाई जो आपने जो क्वेश्चंस में भी देख लिया कि विश्व युवा कौशल दिवस है, विश्व युवा कौशल दिवस जो 15 जुलाई को मनाया जाता है और यूनाइटेड नेशंस ने इस दिवस को मनाने की घोषणा है वो 2018 में की। इस साल का जो थीम है वो आपका skills for a resilient youth है, ये भी आपने अभी क्वेश्चंस में इसका डिटेल देख लिया था। हाँ, यूनेस्को और आईएलओ द्वारा, देखो UNESCO plus ILO international labour organisation, ठीक है। इस दिवस का मुख्य उद्देश्य देखो आज के युवाओं के लिए बेहतर सामाजिक आर्थिक परिस्थितियां प्राप्त करना है। सोशल इकोनॉमिक जो आपकी जो एनवायरनमेंट है वो एक बेहतर किसके लिए, युवा यूथ के लिए। इसमें बेरोजगारी और रोजगार के तहत चुनौतियां शामिल है, मतलब ये दोनों चीजें आपको पता है कि यूथ से रिलेटेड है, बेरोजगारी और रोजगार। तो श्रीलंका ने जैसा कि जी सेवेंटी सेवन की बात है और चीन की सहायता से दिसंबर 2018 में ये 15 जो आपका जुलाई को तय किया गया कि यूथ दिवस मनाया जाएगा यूनाइटेड नेशंस ने।
हाँ जी, अगला जो टॉपिक है वो है अटल इनोवेशन मिशन को लेकर के। इसने स्टार्टअप्स का समर्थन करने के लिए डेमो डेज इनिशिएटिव का आयोजन किया है। किसका किया है? Demo days initiative, Atal innovation mission. आपको पता है ये नीति आयोग का एक मिशन है। अटल इनोवेशन द्वारा जैव प्रौद्योगिकी उद्योग अनुसंधान सहायता परिषद, जिसको आप बायरैक कह सकते हैं, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग, जैव प्रौद्योगिकी विभाग, डीबीटी, एजी अग्नि, स्टार्टअप इंडिया जैसे सरकारी सारे निकायों के साथ साझेदारी करके डेमो डेज पहल शुरू की गई। डेमो डेज, जैसे कि हम लोग मान लिया कि कोई भी इंस्टीट्यूट या कोई भी फैकल्टी को लेके आते हैं, कोई भी प्रोग्राम को लेके, तो हम भी आपके समक्ष डेमो प्रस्तुत करते हैं। वैसे ही इन्होंने एक डेमो डेज है वो शामिल किया गया और इसमें ये सारे संगठन है वो शामिल है। इस पहल के तहत देखो व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण जो आपको जो पीपीई है, पर्सनल जो प्रोटेक्शन जो इक्विपमेंट है पीपी, जो आज इसको हम कोरोना के आने के बाद ये जो शब्द है हमारे कानों में खूब आया होगा, पीपी पर्सनल जो प्रोटेक्शन इक्विपमेंट है, चिकित्सा उपकरण भी शामिल है। प्रौद्योगिकी समाधानों पर 9 जो डेमो डेज आयोजित किए गए थे, आज अब तक कितने जो डेमो डेज आयोजित हुए हैं, 9 हो चुके हैं और लगभग 70 से ज़्यादा स्टार्टअप्स को इस पहल के तहत शॉर्ट लिस्ट कर दिया गया है। स्टार्टअप्स को 70 से ज़्यादा, ठीक है। तो स्टार्टअप्स को देखो, अटल इनोवेशन मिशन ने स्टार्टअप्स का समर्थन करने के लिए ही डेमो डेज इनिशिएटिव का आयोजन किया या इस पहल को शुरू किया है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए, नाबार्ड ने क्या किया अपने उनतालीसवें स्थापना दिवस, नाबार्ड ने अभी उनका उनतालीसवां दिवस है, यानी कि नाबार्ड की स्थापना आपको पता है 1982 में हुई थी, 12 जुलाई को, ठीक है, 12 जुलाई 1982 को ही हुई है। देखिए नाबार्ड, हाँ 12 जुलाई 1982 की डेट है, ठीक है। तो 12 जुलाई 1982 को इसकी स्थापना हुई नाबार्ड की, और इसके उनतालीसवें स्थापना दिवस के मौके पे चिन्हित करने के लिए इन्होंने क्या किया, एक डिजिटल चौपाल का आयोजन किया है नाबार्ड ने। क्या किया है? डिजिटल चौपाल। नाबार्ड ने बैंकों और वित्तीय संस्थानों के लिए 5000 करोड़ के, एक तो ये याद रखिए कि ये 5000 करोड़ है वो लॉन्च जो आपके जो बजट का जो ऐलान किया गया, ये बैंक और वित्तीय संस्थानों को रीफाइनेंस करने के लिए, जिसको आप पुनर्वित्त कह सकते हैं, 5000 करोड़ का ये पैकेज है और नाबार्ड ने इस पैकेज की घोषणा की है। वो इससे एसोसिएटेड जितने भी जो आपके जो बैंकिंग और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनको रीफाइनेंस किया जाएगा। विकास वित्त संस्थान का लक्ष्य है अपने 2150 वाटरशेड विकास परियोजना है उनके लाभार्थियों को वित्त सहायता प्रदान करना। एक तो वाटरशेड, वाटरशेड जो परियोजना है जहाँ पे जो स्प्रिंकलर या बूंद बूंद सिंचाई के जो भी प्रोग्राम है कृषि को लेकर के, उनको वित्तीय सहायता प्रदान करना। प्रमुख कृषि साख समिति जितनी जो आपकी जो पैक्स है, शॉर्ट में पैक बोलते हैं इसको, PACS, पैक्स कह सकते हैं, primary agricultural credit societies, primary agriculture credit societies आप कह सकते हैं। तो ये जो आपके पैक्स है इनको विभिन्न सेवा केंद्रों में बदलने के लिए 5000 करोड़ रुपए की राशि का भी ऐलान किया गया। ये उसके अलावा ही, उसके एक्स्ट्रा है। 5000 करोड़ का पैक्स को भी दिया गया और ये 5000 करोड़ का जो पैक्स का है प्रोग्राम है ये तीन चरणों में प्रोवाइड किया जाएगा। कितने चरणों में? तीन चरणों में। देखो इसके अलावा नाबार्ड ने वित्त वर्ष 2021 में 5000 पैक्स की अपग्रेड करने के लिए 22 में 15,000 पैक्स को अपग्रेड किया जाएगा और 23 में भी 15,000 पैक्स को अपग्रेड किया जाएगा और बजट रहेगा five hundred, sorry, five thousand crore का ये। नेक्स्ट देखिए नेशनल, देखो नाबार्ड का पूरा नाम क्या है आप वो देख सकते हैं, NABARD N A B A R D. जो आपने ये तो देख लिया कि 12 जुलाई 1982 को एस्टेब्लिश हुआ, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, ठीक है ना। एजेंसी के एग्जीक्यूटिव है वो हर्ष कुमार जो भमला है, चेयरपर्सन कह सकते हैं, ठीक है नहीं। और इसका पर्पज़ है डेवलपमेंट असिस्टेंट पावर्टी रिडक्शन, मतलब कि विकास को सहयोग करना और गरीबी का उन्मूलन करना, ठीक है ना। पावर्टी रिडक्शन, पावर्टी को कम करना, ये नाबार्ड का उद्देश्य है। नाबार्ड फॉरवर्ड, नाबार्ड आपका ये आपका एक नेशनल बैंक है, किसके लिए? एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट, कृषि और ग्रामीण विकास, एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट, ठीक है ना। नेशनल बैंक एनएबी का तो हो गया नेशनल बैंक, एआरडी को आप कह सकते हैं agriculture and research, agriculture and rural development, ठीक है ना। आर क्या है? आर फॉर रूरल है, ना कि रिसर्च के लिए, रूरल डेवलपमेंट, कृषि और ग्रामीण विकास, उसके लिए आपका एक राष्ट्रीयकृत बैंक है जिसका हेड ऑफिस आपका मुंबई में है, उसको फाउंड किया गया है 12 जुलाई 1982 को फाउंड किया। इसका उनतालीसवां जो दिवस है वो हाल ही में मनाया गया था। कौन सा दिवस मनाया गया? उनतालीसवां। हाँ, तो ये तो थे आपके आज के current affairs का सेशन, जो हमने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके समक्ष रखे। तो मैंने कहा था कि 20 मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, तो 5 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिसके ऊपर एनालिटिकल आपको देखने को मिलेगा और 5 ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो आपको हमारी जो एक्सपर्ट जो है वो आपको सॉल्व करते नजर आएंगे। आप देखते रहिए current affairs का हमारा सत्र हमेशा मॉर्निंग को, और मॉर्निंग को ये सत्र हमारा 7 और 8 के बीच स्टार्ट होता है और 9 बजे के लगभग ये चलता है। आप डेली, अ, current affairs को देखिए, हमारे जो चैनल को सब्सक्राइब जिन्होंने नहीं किया है वो स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने देश दोस्तों, अपने जो कलीग्स के साथ इसको शेयर जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन है क्लास का और एग्जैक्ट टाइमिंग का मिलता रहे। और भी कुछ जो हम यूट्यूब पे लेके आते हैं वो भी आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। धन्यवाद।